Jai Hind and welcome to sixth lecture of the geographical series in 30 days CAPF cross crash course. Sometimes not listening others and let time decide it, you find your true potential. देखिए गांव में तो दो दोस्त आपस में खेलते खेलते अपने गांव से काफ़ी दूर चले जाते हैं और एक कुएं के पास वो खेलते रहते हैं। तभी एक बच्चे का पैर स्लिप कर जाता है और वो कुएं में गिर जाता है। तो वो अपने दोस्त से, से मदद के लिए आवाज़ें लगाता है। तो दूसरा जो दोस्त था वो दूर दूर तक देखता कि वहाँ पे कोई नहीं था। फिर फाइनली वो डिसाइड करता है कि वो खुद ही अपने दोस्त को बचाएगा। वहाँ पड़े एक बाल्टी और रस्सी को लेकर के वो अपने दोस्त को खींचता रहता है, खींचता रहता है और मेहनत करके वो अपने दोस्त को बचा लेता है। जब वो गाँव वापस जाते हैं तो कोई भी इस कहानी पे विश्वास नहीं करता है। फिर फाइनली एक बुजुर्ग व्यक्ति उस गाँव के वे बोलते हैं कि ये छोटे बच्चे ने अपने बड़े दोस्त को इसलिए बचा पाया क्योंकि वहाँ दूर दूर तक कोई ऐसा लोग नहीं था जैसे जो इसे बता सके तू ये नहीं कर सकता है। आई होप आपको इसका सेंस समझ आया होगा। इसी थॉट के साथ हम प्रोसीड करते हैं अपने सिक्स लेक्चर की ओर, forest in India and inland waterways. You can expect one question from this topic. So let us begin. पहला टॉपिक है वो फॉरेस्ट कवर इन इंडिया है। सबसे पहला जो पॉइंट है 23.28%। देखिए ये मेरा पुराना मटेरियल है, नए, नए फॉरेस्ट सर्वे, नया, नया फॉरेस्ट सर्वे 2019 के हिसाब से I think it is more than 24%। एक बार आप एग्जैक्ट फिगर चेक कर लेंगे। अ, आगे प्रोसीड करते हैं। देखिए, अ, आपको फॉरेस्ट एरिया और फॉरेस्ट कवर में डिफरेंस जानने की ज़रूरत है। देखिए फॉरेस्ट एरिया उसको हम बोलते हैं जो एरिया नोटिफाई और record as a forest land किया गया है, इररिस्पेक्टिव वहाँ पे पेड़ पौधे प्रेजेंट हैं या नहीं। वाइल एक्चुअल फॉरेस्ट कवर जो है is the area that is occupied by forest with canopy. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आप ध्यान रखेंगे एग्जाम व्यू पॉइंट से। नेक्स्ट हम प्रोसीड करते हैं सोशल फॉरेस्ट्री। देखिए सोशल फॉरेस्ट्री मतलब मैनेजमेंट और, अ, मैनेजमेंट और फॉरेस्ट का प्रोटेक्शन और एफॉरेस्टेशन ऑन बैरन लैंड, और इसका पर्पज़ होता है environmental, social and rural development. Next, next जो टर्म है अर्बन फॉरेस्ट्री। देखिए फॉरेस्ट्री जहाँ, अ, अर्बन फॉरेस्ट्री का मतलब है पेड़ पौधे public and privately owned lands में रेज करना और उसको मैनेज करना, और in and around urban centres, जैसे कि ग्रीन पार्क, ग्रीन बेल्ट हो गया, ग्रीन पार्क हो गया, अ, industrial and commercial green belt हो गया। These are the urban forestry. Next point is rural forestry. देखिए रूरल फॉरेस्ट्री का मतलब है यहाँ पे रूरल फॉरेस्ट्री का मतलब है यहाँ पे एम्फेसिस किया जाता है agro forestry and community forestry का डेवलपमेंट के लिए, that is rural forestry. Next point is agro forestry. देखिए रूरल फॉरेस्ट्री में हमने देखा दो point, agro forestry and community forestry. तो हम, हम देखते हैं कि क्या है इसका मतलब। जब आप ये दोनों मतलब, म, ये, ये मतलब जब क्लियर हो जाएगा तो आपको रूरल फॉरेस्ट्री भी समझ आ जाएगा। एग्रो, एग्रो फॉरेस्ट्री जो है यहाँ पे एग्रीकल्चर एंड फॉरेस्ट दोनों का कॉम्बिनेशन है। Here, here, uh, emphasis is given on raising trees and agriculture crops on same land, inclusive of waste patches. It combines forestry with agriculture.
Next is community forestry. See, community forestry is raising of trees either on public or community land such as village pastures, temple lands etcetera. और agro and agro forestry and community forestry दोनों को मिला करके that is the rural forestry. Next is farm forestry. देखिए यहाँ पे क्या करते हैं, फार्मर्स जो हैं वो ट्री को ग्रो करते हैं for commercial and non commercial purposes और वो अपने फार्म लैंड में करते हैं, that is the farm forestry. देखिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा फॉरेस्ट इंडिया। ये टॉपिक हमने एनवायरमेंटल में एनवायरनमेंट में भी कवर किया था, लेकिन इसमें हम जोग्राफिकल एस्पेक्ट्स मोर मोर देखेंगे और एग्जाम व्यू पॉइंट से क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो भी देखेंगे। तो देखिए आपको डिस्ट्रीब्यूशन अगर नहीं भी याद रहता है तो इट विल बी ओके, लेकिन कुछ कुछ फॉरेस्ट्स का आपको डिस्ट्रीब्यूशन भी याद रखना है। मैं आपको बताता चला जाऊंगा किस किस फॉरेस्ट का आपका डिस्ट्रीब्यूशन याद रखना है एग्जाम व्यू पॉइंट से। तो लेट us प्रोसीड। देखिए हमारा सबसे पहला है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। इसमें आपको डिस्ट्रीब्यूशन याद रखना है। ये आप ध्यान रखेंगे कि ये जो है वेस्टर्न घाट में पाया जाता है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में भी पाया जाता है, लेकिन आप ध्यान रखेंगे कि अरुणाचल प्रदेश में ये नहीं है, वेस्ट बंगाल उड़ीसा में भी है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में भी है। देखिए नेक्स्ट है climatic condition. Climatic condition is very important for the UPSC questions. इसका आप ध्यान रखेंगे कि रेनफॉल मोर देन 200 सेंटीमीटर, इसमें ह्यूमिडिटी है that is more than 70%। देखिए ये कीवर्ड है, की पॉइंट है ह्यूमिडिटी। देखिए जब हम ह्यूमिडिटी के लेक्चर्स पढ़ेंगे तो ये चार टाइप्स के होते हैं ह्यूमिडिटी, आप उसको अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। फिलहाल अभी इतना जानिए आप कि ह्यूमिडिटी का मतलब है the amount of water vapour that is present in the air, हम उसे ह्यूमिडिटी बोलते हैं। क्लाइमेटिक कंडीशन जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट का है, टेम्परेचर यहाँ पे अराउंड 24 डिग्री सेल्सियस होते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स देखिए यहाँ पे हाइट जो है ट्री का दैट इज़ 40 टू 60 सेंटीमीटर। यहाँ पे जो पेड़ के लीव्स होते हैं that is dark green and broad. Species आप ध्यान रखेंगे, स्पीसीज में species is very important for the view UPSC questions. आप आपसे यूपीएससी क्वेश्चन फॉलोइंग दे करके और पूछ लेगा this is the species related to which forest. So आप ध्यान रखेंगे, पीडीएफ में आप इसको एक्सेस करके आप पढ़ लेंगे, स्पीसीज को याद कर लेंगे by heart. It is very important. आप निमोनिक बना के जैसे भी करके आप याद रखें स्पीसीज को। हम नेक्स्ट प्रोसीड करते हैं। देखिए पीडीएफ एक्सेस कर सकते हैं Telegram channel से, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। नेक्स्ट हमारा ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट। देखिए इसका डिस्ट्रीब्यूशन आप याद रखेंगे, पहला है वेस्टर्न घाट, ये ईस्टर्न पार्ट ऑफ सह्याद्रीज में है। मतलब इसका मतलब है कि जहाँ पे ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए गए थे वेस्टर्न घाट में, उसके जस्ट नेक्स्ट में, जस्ट जस्ट उसके नेक्स्ट में ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट हमारा north eastern part of the peninsula and lower and middle Ganga. इसमें आपको याद रखना है rainfall condition that is 100 to 200 centimetre और यहाँ पे मॉडरेट टेम्परेचर होता है, unlike hot and humid temperature of evergreen forest. यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो यहाँ के पेड़ का जो हाइट है that is 30 to 40 metre and due to deficiency of water they set their leaves, that is why they are known as मॉइस्ट डेसिडियस। देखिए एवरग्रीन और डेसिडियस फॉरेस्ट में यही डिफरेंस है। Evergreen they do not set their leaves, deciduous they do set their leaves in a particular time, generally spring में, समर में। That's why they are the deciduous forest. Species आप ध्यान रखेंगे ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट की, टीक साल, और भी आप पढ़ लीजिएगा। एक पॉइंट आप ध्यान रखिए, foothills of the Himalayas in Bhabar and Terai region these cover the twenty percent of India's forest. देखिए भाबर और तराई रीजन क्या होता है, जब हम इंडिया के फिजियोग्राफी को हम देखेंगे तब आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। वैसे मैं आपको बता देता हूँ कि ये जस्ट है गैंगेटिक प्लेन के ऊपर होता है भाबर एंड तराई रीजन। अब हम हम इसे अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे जब हम ये इंडियन फिजियोग्राफी के लेक्चर लेंगे। नेक्स्ट है ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट। देखिए वहाँ पे मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट था, ये ये ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट है। इसमें आप ध्यान रखेंगे 50 टू 100 सेंटीमीटर इसका रेनफॉल होता है। यहाँ का क्लाइमेट जो है वो मॉडरेट ह्यूमिडिटी होती है। यहाँ पे पेड़ का हाइट 6 टू 15 मीटर हाई होता है। Roots are thick and long. यहाँ पे आप स्पीसीज का ध्यान रखेंगे। देखिए स्पीसीज में नहीं पढ़ रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है। Species is the most important. ये कैरेक्टरिस्टिक रेनफॉल के बाद स्पीसीज ही हैं जहाँ से यूपीएससी सवाल पुटअप करता है, क्योंकि कई लोग याद करके नहीं जाते हैं और वहाँ पे यूपीएससी को एज मिल जाता है। नेक्स्ट इज ड्राई डेसिडियस और एरिड फॉरेस्ट। सी यहाँ पे ड्राई डेसिडियस और एरिड मतलब यहाँ पे रेनफॉल जो है वो बहुत कम होता है, less than 50 centimetre per annum, और यहाँ पे रिलेटिव ह्यूमिडिटी है ये लेस होता है। देखिए ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होता है, अब हम जब ह्यूमिडिटी के लेक्चर पढ़ेंगे तो आप अच्छे से समझेंगे। फिलहाल के लिए आप याद याद रखिए कि ये किसी रिलेटिव के बारे में बात कर रहा है ह्यूमिडिटी की, तो यहाँ पे जो रिलेटिव की टर्म यूज़ किया हुआ है वो रिस्पेक्ट टू अदर फॉरेस्ट किसी की बात कर रहे हैं। इसका वेजिटेशन जो है वो थॉर्नी होता है, रूट्स इसके बहुत लंबे होते हैं। ऑब्वियसली ये अडाप्ट अडाप्ट करता है सिचुएशन के हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे पानी बहुत कम होता है। That's why the roots go very deep in the search of water. यहाँ पे जो यहाँ पे जो पेड़ होते हैं obviously they are very small. उसके पीछे भी रीज़न होता है। देखिए अगर अगर पेड़ के पत्ते अगर बड़े हों तो वहाँ पे transpiration that is loss of water through evaporation is done more. तो उस चीज़ को अडाप्ट करने के लिए यहाँ के जो पेड़ पौधे हैं वहाँ पे छोटे छोटे पत्ते होते हैं। अगर छोटे पत्ते होंगे तो transpiration that is loss of water कम होगा, इवापोरेशन कम होगा, and in that way they will require less less water. So that is why they adapt these trees जो है यहाँ के जो पेड़ पौधे हैं वहाँ के इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट के हिसाब से अडाप्ट कर लेते हैं। स्पीसीज आप ध्यान रखेंगे cacti, thorny bushes, babool, date palm, और भी आप पढ़ लीजिएगा। इस माउंटेनस फॉरेस्ट, देखिए माउंटेनस फॉरेस्ट जो है ये हिमालयन रीजन में पाया जाता है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आप इसमें याद रखेंगे कि चूँकि ये हाइट पे होता है, since they are at high altitude, that is why temperature starts decreasing and hence Himalayan forest contain all the varieties of forest but except equatorial forest. मतलब यहाँ पे इक्वेटोरियल फॉरेस्ट के जो पेड़ पौधे होते हैं यहाँ पे पाए नहीं जाते हैं। Rest all the it contain all the varieties of the trees. आप इसमें ध्यान रखेंगे कि इसकी जो ईस्टर्न हिमालयाज़ में इसकी जो रिलेटिव हाइट होती है दैट इज़ 300 और मोर।
स्पीसीज आप अच्छे से पढ़ लेंगे। That's it, that's all in the forest. हम नेक्स्ट टॉपिक पे मूव करते हैं। देखिए हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो इनलैंड, inlandwaterways है ना, that is national waterways, national waterways. तो आप इसका याद रखेंगे कि ये, अ, किस प्लेस, किस स्टेट और किस प्लेस से रिलेटेड है और इसका स्ट्रेच कहाँ पे है। कई बार यूपीएससी यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं तो आप ध्यान रखेंगे। हमारा inland waterway 1, that is, uh, that is, uh, national waterway 1 जो है that is having Allahabad to Haldia stretch and it is of the Ganga Bhagirathi and Hooghly river system. Next is inland waterway 2, the stretch is from Sadiya to Dhubri, stretch of Brahmaputra river. It is in the Brahmaputra river and it is in the state of Assam. Next is inland water 3, see Kottapuram to Kollam stretch and it is in the Kerala. Next is inland waterway 4. देखिए जो इनलैंड वाटरवे 4 है इसका स्ट्रेच जो है वो काकीनाड एंड पौंडीचेरी है, काकीनाड से पौंडीचेरी तक है और इसमें जो रिवर सिस्टम इन्वॉल्व है वो गोदावरी एंड कृष्णा है। Next is inland waterway 5, the stretch is from Talcher to Paradip and next is it is in state of Odisha. देखिए नेक्स्ट है inland waterway 6, see it is still undergoing stage, तो UPSC may put up this question. This stretch is from Lakhipur to Bhanga on the river Barak. The Barak river is important, you need to remember this because this is undergoing project. It is, it is in the state of Assam. देखिए इसमें कई सारे, इसमें कई सारे फैक्ट्स भी होंगे, कितने स्ट्रेच होते हैं, कितना किलोमीटर लंबा होता है। That is you don't need to go in detail, just remember that inland waterway 1 is the, uh, is the longest. Just you need to remember here कि लॉन्गेस्ट कौन सा है, शॉर्टेस्ट कौन सा है। आप एक बार गूगल पे सर्च कर लेंगे।